मेरे किसान भावयो भहनो जब केंद्र में किसान का हित सोचने वाली किसान की चिंता करने वाली सरकार होती है तभी इस तरह की योजनाएं मुम्किन होती है जमीन पर उतरती है नाम मुण करके दिखाते हैं आप पहले की सरकारों की अब यह जड़ा समझने जैसा भीचे है बाई और आप गाउंगाउं बताएंगे जो बात मैं समझा रहा हूं गाउंगाउं बताओगे हर किसान को बताओगे सच्चाई उनको समझाओगे जूट फैलाने वालों को करारा जवाब दोगे मैं आपको समझाता हूं ये कॉंगरेस वाले चुनाओ के पहले ये सारे महा मिलावटी लोग ऐसे ही है कॉंगरेस हो सपा हो बसपा हो इनके सारे चेले चपाटे हो वो क्या करते हैं दस साल में एक बार उनको किसान याद आता है दस साल में एक बार और वो भी चुनाओ के पहले याद आता है और फिर कर्ज माफी का बुखार उनको चड़ने लई जाता है कर्ज माफी का बुखार चड़ने लई जाता है और कर्ज माफी का बुखार चड़ने लई जाता है और कर्ज माफी का बुखार चड़ने रेवडी बांट करके किसान की आँख में धूल जोंक करके बोट बटोर लेना ये चाला की वो सिख गए थे लेकिन उनको पता नहीं था उनकी पोल खोल के रख देगा उनके जूट के नकाब को खोल के रख देगा और सच्ची किसान की सेवा क्या होती है ये मोधिक करके दिखाएगा और इसलिए पार्लामेंट में देखा होगा उनके चेहरे लटके हुए थे और हमने सिरफ चुनावी वादा करने के लिए गोशना नहीं की हम पार्लामेंट के फोल पर बोले है और बजेट में पैसो का प्रावदान करके बोले है ये हमारी मांदारी आप याद करिए साल दो हजार आठ में छे लाग करोड रुपिय का कर्च किसानों पर था जड़ा मेरे साथ बोलिए मैं बताता हूँ दो हजार आठ में सरकारी दफ्तर के हिसाब बैंकों के दफ्तर के हिसाब से किसानों का पूरे देश का कर्च था छे लाग करोड रुपिया कितना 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 छे लाग करोड अब उन्होंने कर्च माफी चुनाओ के पहले गोशना की तो ये 6 लाग करोर माप होना चाहिए था नहीं होना चाहिए था आप जड़ा जोर से बोलिए होना चाहिए था ये 6 लाग करोर किसानों का माप होना चाहिए था नहीं होना चाहिए था 2009 में चुना हुआ फिर से वो कर्शी पे चिपत दे फिर रिमोट कंट्रोल चालू हो गया और क्या हुआ मालूम है आपको क्या हुआ मालूम है देश को किसी को मालूम नहीं है सब अंदेरे में और इनके चेले चपाटे भी 6 लाद करोड का कर्द था माप कितना किया सिरप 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 आंकडा याद रखिये 6 लाद करोड के सामने मात्र 52,000 करोड रुप्या माप किया कितना माप किया कितना माप किया कितना करने की जरूद थी कितना करने की जरूद थी आप मुझे बताईए ऐसा जूठी बाते करने वालों पर देश का किसान बरोसा करेगा क्या ऐसा जूठ करने वालों को सजा करेगा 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 और भाईयों भेनों ये 52,000 करोड रुपिया भी 10 साल में एक बार और वो भी नाव के पहले बड़ी-बड़ी बाते अब ये उन्होंने जो लिश्ट बनाई वो भी किसकी जो उनके सिपाश सालार थे उनकी सब किसानों की नहीं बारा तेरा करोड किसान उसमें से सिरफ दो या तीन करोड किसानों को ही सिरफ ये 52,000 करोड रुपिया बाट दिये गए उसमें भी 35 लाग तो ऐसे निकले जिनका कोई किसानी से लेना दे रही नहीं था बताईए भाई इतना बड़ा गफला क्या ऐसे लोगों को माप करोगे क्या भाईयो बहनो बस साल में 52,000 हम जो योजनल आये हैं वो हर साल साल एक समय के लिए नहीं है हर साल साल में तीन बार और सरकारी खजाने से हर वर 75,000 करोड रुपिया किसान के खाते में जमा होगा उन्होंने दस साल में एक बार 52,000 करोड दिया था हम दस साल में साड़े साथ लाग करोड रुपिया देंगे कितना साड़े साथ लाग करोड कितना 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 साड़े साथ लाग करोड कोई बिचोलिया नहीं कोई दलाल नहीं कोई मेरा तेरा नहीं न कोई जाती के आधार पर न कोई धर्म के आधार पर हर किसी को पांच एकड़ और उसे कम जमीन है उन सब के खाते में सीधा पैसा जाएगा भाईयो बैनो इनकी योजना वोट बटोन रेकी किसान के आँख में दूल चौकने की जी योजना थी उसमें गाउं में अगर सो किसान है तो कहीं पर बीस को लाब मिला कैसी को बाईस को मिला कहीं को पतीस को मिला हमारी योजना ऐसी है हर वर्ष मिलेगी देश के बारा करोड किसानों को मिलेगी और गाउं में अगर सो का हिसाम लगा ले तो सो में से नब्बे किसानों को मिलेगी भाईयो बैनो नब्बे किसानों सोचिए किसानों को सीधे पैसा देकर देश की ग्रामिड अर्थ ववस्ता को कितना बड़ा निवेश मोदी सरकार कर रही है इसका अपंदाज लगा सकते है साथियों हमारे लिए यह भी बहुत आसाम था कर्ज माफी का फैसला कोई मुश्किल काम नहीं था हम भी रेवडी बाढ़ देते हम भी चुनाव में अपना खेड खेल लेते लेकिन मोदी ऐसा पाप कभी करता नहीं है मोदी ऐसा पाप के लिए कभी सोचता नहीं आप सोचिए हमारी सरकार प्रधान बंत्री क्रिशी सीचे योजरा पर ही करीब करीब एक लाख करोड रुपिय खर्च कर रही है इतनी बड़ी रासी हम लगा रहे हैं ताकि देश में जो सिंचाई परियोजनाए तीस तीस चालिस चालिस साल से अधुरी थी लटकी हुई थी उन्हें पुरा किया जा सके हमने देश भर की निन्या नवे ऐसी परियोजनाए चुनी थी जिस मैंसे सत्तर से जादा अब पुरी होने की स्थिती में आ चुकी है इन परियोजनाओं की बजह से गिसानों को लाको हैक्तर जमिन पर सुचाई की सुविदा मिल रही है जो किसानों की आने वाली कई पिडियों तक को लाब देवाला है साथियों इन सिचाई परियोजनाओं को पूरा करने के लिए कहीं कोई प्रदर्शन नहीं हुआ था कोई दबाव नहीं था सिंचाई परियोजनाओं को फुरा न करके कर्ज माफी करना बहुत आसान रस्ता था लेकिन सच्चा ये है कि कर्ज माफी से सिर्फ उपर इस तरके कुछ किसानों का फायदा होता कॉंग्रेस के चेले चपाटों का लाब होता मेरे गरीब किसान का लाब नहीं होता वो भी ऐसे किसान जिन्होंने किसे ने किसी बैंक से लोन लिया उनको लाब मिल ले रा आखे उन करोडों किसान के बारे में कौन सोचता जो बैंक के बजाए किसी दूसरे से करज लेते है और हमारे देश में इनकी संक्या लाखों में नहीं बलकि करोडों में है